की सेशन में हम बात करेंगे फोर मेजर पॉइंट्स के ऊपर। ये कोई कॉमन पॉइंट्स नहीं जो किसी भी एग्जामिनेशन में आप अप्लाई करते हैं। ये फोर मेजर पॉइंट्स वो हैं जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन के लिए स्पेशली डिजाइन करे जाते हैं, और अगर थ्रू आउट द जर्नी पूरे प्रोसेस में आप इन चार मेजर पॉइंट्स पर सच में काम करते हैं तो जो रिजल्ट आप सोचते हैं, जो रिजल्ट आप चाहते हैं, वो रिजल्ट आप सच में पा सकते हैं। बट एक सवाल आता है, सर आपकी बात क्यों माने सर? बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट देता हूं। September दिसंबर 2024 के लिए ये मेरा CTC Classes का ट्वेंटी सेवेंथ अटेम्प्ट है। आगे आप समझदार हो, है ना। और एक बड़ी मजेदार बात, जब जून 24 की क्लासेस हम ऑलरेडी ले रहे हैं, on the very first time, first time ऐसा हो रहा है कि हम अपकमिंग अटेम्प्ट के लिए कोई सेशन प्लान कर रहे हैं। बाकी जिम्मेदारी आपकी। शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट से, how to prepare for September December 2024 examination. देखो यार, बड़ी सीधी बात है, चार पॉइंट्स डिस्कस करूंगा। ये कॉमन पॉइंट्स नहीं कि आपको मेहनत करनी चाहिए, हार्ड वर्क करना चाहिए, कंसिस्टेंसी करनी चाहिए, रियलिस्टिक होना चाहिए, ये तो है ही है, बट उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट सबसे पहला know your syllabus. Accounts, law, math, eco का सिलेबस जान लो। इवन मैं तो कहूंगा जान मत लो, पहचान लो, और पहचाना जाता है चलचित्र से जनाब। ये पीडीएफ, सिलेबस का पीडीएफ मैं आपको Telegram पर प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। जिन बच्चों के मन में सवाल सर Telegram कहां, तो Telegram पे सर्च करना CTC Classes, जहां पर 48,000 से ज्यादा बच्चे ऑलरेडी अवेलेबल हैं। वो चैनल फ्री में आप ज्वाइन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, कोई कोर्स हम सेल नहीं कर रहे, मजे करो लेकिन पढ़ो। तो सिलेबस आप जीरोक्स निकालेंगे, आप देखेंगे अकाउंट्स का क्या है, लॉ का क्या है, मैथ का क्या है, इकोनॉमिक्स एग्जैक्टली पता लग जाएगा। सबसे पहला काम है नो योर सिलेबस। कोर्स खरीदने से नहीं पास होगी किसी का, पढ़ने से पास होगी, बात याद रखना। तो सबसे पहला काम अपना सिलेबस पहचान लो, सिमिलैरिटी चेक कर लो कि अकाउंट्स में क्या कुछ थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, लॉ में कुछ पता है कि नहीं पता है। मान लो किसी बच्चे को लॉ का कुछ नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं, लॉ की प्लेलिस्ट जाके चेक करो, या फिर लॉ का चैप्टर नंबर वन जो है इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, आगे लिखो CTC Classes, पूरा लेक्चर मिल जाएगा, हमने पढ़ा रखा है अभी रिसेंटली, है ना। निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 लिखो, आगे लिखो CTC Classes, मिल जाएगा, पूरा पढ़ा रखा है, प्रिपेयर कर लो अगर चाहते हो तो। सेकंड नंबर पे आते हैं, know about your SWOT. SWOT analysis करो। आपने हमेशा पढ़ा है सिर्फ स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट्स पता होनी चाहिए। अरे कब पता होगी, इससे बढ़िया मौका कब मिलेगा जब आप प्रोफेशनल एग्जाम चूज कर रहे हैं। एक बार पता तो लगाओ आपकी स्ट्रेंथ क्या है। आप अगर कंसेप्चुअल न्यूमेरिकल हैंडल कर पाते हो तो आपकी स्ट्रेंथ अकाउंट्स होगी, मैथ बैकग्राउंड रहा है तो मैथ भी हो सकती है। अगर आपको थ्योरी पढ़ने में मजा आता है, आप एग्जाम्पल कनेक्ट कर सकते हो, तो आपकी जो स्ट्रेंथ है वो लॉ और इकोनॉमिक्स होगी। पता लगाओ स्ट्रेंथ क्या है, स्ट्रेंथ पता लग गई। पहले दो काम करने, स्ट्रेंथ और वीकनेस ढूंढनी है, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट्स, ये प्रोसेस का पार्ट है। आई लव द प्रोसेस दोस्त। अपॉर्चुनिटी थ्रेट्स में बाद में काम करेंगे, सबसे पहला स्ट्रेंथ वीकनेस ढूंढो। चार पेपर में कौन सा पेपर स्ट्रेंथ है, कौन सा पेपर वीकनेस है। मैंने यहाँ एग्जाम्पल के लिखा है, किसी बच्चे का बैकग्राउंड अगर मैथ का नहीं है तो उसको मैथ लगेगा कि वीकनेस है। लॉ बिल्कुल नया है तो लॉ लग सकता है, बट लॉ बड़ा खूबसूरत सब्जेक्ट है, पढ़ेंगे तो जिएंगे इसको। तीसरे नंबर पे आते हैं, पहला काम सिलेबस जानना है, जेरोक्स निकलवा लीजिएगा और इसके अकॉर्डिंग चलिएगा। दूसरा, अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस ढूंढ लीजिए, सिलेबस देखेंगे, चैप्टर देखेंगे, यूनिट देखेंगे, खुद ब खुद पता लग जाएगा। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम, पीवाईपी लगेगा, previous year paper, <laughs> plan your preferences, अपनी प्रेफरेंसेस को प्लान करो। जिन्होंने बेचना है उन्होंने कहना चारों सब्जेक्ट डेली पढ़िए, लाइक कि कैसे है ना। प्रोफेशनल एग्जाम है भाई, एक बढ़िया सफिशिएंट टाइम मिलता है, तीन से चार महीने की प्रिपरेशन मोर देन सफिशिएंट है अगर आप सच में पढ़ रहे हैं तो। कंडीशन अप्लाई, चार सब्जेक्ट इन अ डे क्यों करना है और क्या इसमें कंसिस्टेंसी बनी रह पाएगी, ये सवाल खुद से पूछना है। जिन्होंने कहीं से कुछ कर रखा है मुझे कमेंट में जरूर बताना कि अगर आप चार सब्जेक्ट हर दिन पढ़ रहे हैं तो क्या अगले पंद्रह दिन रेगुलर बिना किसी बैकलॉग के चारों सब्जेक्ट डेली पढ़ा जा रहा है, उसका रिवीजन किया जा रहा है? अगर जवाब हाँ है तो फिर तो बल्ले बल्ले है। दूसरा, two subject in a day with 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 plan way, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लान वे में चलेंगे। जब हम जिस मोमेंट से पढ़ना शुरू करेंगे तो पहला हफ्ता कोई एक सब्जेक्ट शुरू करेंगे जिसमें हमारी एक्चुअली स्ट्रेंथ भी है और इंटरेस्ट भी है। क्या बोला मैंने? स्ट्रेंथ भी है, इंटरेस्ट भी है, वहां से शुरू करेंगे। मोहब्बत होनी चाहिए सब्जेक्ट से, जब ही मजा आएगा पढ़ने में। और सुनो, माहौल बनाने के लिए पहले हफ्ते में हम एक सब्जेक्ट से शुरू करेंगे, हम बिल्डअप करेंगे खुद को, हाँ पढ़ रहे हैं, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। दूसरा हफ्ता आते आते हम वो जो सब्जेक्ट पढ़ रहे थे वो तो पढ़ेंगे ही, साथ में एक सब्जेक्ट और प्लग कर देंगे, two subject in a day का कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे। और यकीन मानो पिछले सत्ताईस अटेम्प्ट, छब्बीस अटेम्प्ट हो गए, ये वाला सत्ताईसवां होगा, आप वाला कमाल कर जाओगे आप। आते हैं चौथे पॉइंट पर, focus on ICAI study material. जिन्होंने कुछ सेल करना है उन्होंने ये बोलना पड़ेगा कि आप हमारे कोर्स के साथ ये बुक भी लो, और फिर ये बोलना होगा कि बुक में आईसीएआई के स्टडी मटेरियल भी है। तो चाचा अगर हमें वही पढ़ना है तो रजिस्ट्रेशन कराएंगे, आईसीएआई की बुक्स फ्री मिल जाएगी, पढ़ लो, क्या दिक्कत आ रही। Mock test paper, revision test paper कम से कम पांच अटेम्प्ट के देखने हैं। पांच अटेम्प्ट देखेंगे तो तीन ही अटेम्प्ट का मिलेगा, बिकॉज आईसीएआई क्वेश्चन को इधर उधर करता है, नंबर्स नेम डिजिट्स बदलती है, सब कुछ सेम होता है। तीन अटेम्प्ट का पेपर लग जाएगा। सवाल है तीन अटेम्प्ट का पेपर कहां मिलेगा सर? बिकॉज वेबसाइट पे तो नहीं दिखता आईसीएआई के, हम प्रोवाइड करेंगे जब जब आपको जरूरत होगी, या हम बताएंगे। Telegram पे सर्च करेंगे CTC Classes, जहां पर अड़तालीस हज़ार से ज्यादा बच्चे अवेलेबल हैं, वो चैनल फ्रीली ज्वाइन कर लीजिए। अगला, ये दोनों तो करना ही, फिर प्रीवियस अटेम्प्ट के पेपर। बच्चा गलती कहाँ करता है कि पूरा कोर्स पूरा खत्म करेगा, उसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर लगेगा। अरे क्या कर रहे हो? जब जो चैप्टर खत्म करो उस चैप्टर का क्वेश्चन पिछले दस अटेम्प्ट में आ रखा है, कम से कम पांच अटेम्प्ट का जरूर जरूर लगा लो। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जो चार प्रोफेशनल चीजें आपको बताई आप इसे जरूर करेंगे, और यदि आप ऐसा करने वाले हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर जरूर बताइए, yes sir I am ready for September December twenty twenty four attempt. जिस भी अटेम्प्ट में हुआ क्या ही फर्क पड़ता है, आप उसके लिए रेडी हैं। और अगर आपको ये चीज समझ आई है तो अपने किसी दोस्त से वीडियो शेयर करके आपने प्रेजेंस लगाई कि नहीं, लाइक के थ्रू प्रेजेंस लगा लो, हैबिट बनानी है। That's all from my side, wish you all the very best. एक बात बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं, पिछले कई अटेम्प्ट में CA Foundation एस्पिरेंट के साथ रहा हूं, तो आपको ज्यादा नहीं सोचना है। जून 24 का अटेम्प्ट जो चल रहा है, मुझे इनके लिए बहुत सारा काम करना है, मैं इनके लिए काम कर लूं, आपको पूरा सपोर्ट करा जाएगा, पूरी हेल्प करी जाएगी। आपका जो पेन पॉइंट है ना, उसको हिट करा जाएगा, वो पेन खत्म करा जाएगा। टेंशन नहीं लेनी है, फोकस रखना है और इस जर्नी को, इस प्रोसेस को एंजॉय करना है। Thank you so much for coming in this session, watch class till end. मुलाकात होगी बहुत ही जल्द on the basis of your feedback in the comment section. तब तक के लिए ख्याल रखें, शानदार रहें, पढ़ते रहें और एक बड़ी जरूरी चीज, इस प्रोसेस को एंजॉय जरूर करें।